क्या हम चार कोर वाले सीपीयू पे अच्छी तरह से गेमिंग कर सकते हैं ट्वेंटी ट्वेंटी में, या फिर हमको एक्चुअल में एक सिक्स कोर वाला सीपीयू चाहिए होगा गेमिंग करने के लिए। तो हे गाइस, मैं हूं विवेक और आप देख रहे हो tech community यूट्यूब चैनल। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लो, सब्सक्राइब बटन दबा के, और बेल नोटिफिकेशन आइकन दबा देना ताकि जो भी मैं लेटेस्ट वीडियोस डालूँ फ्यूचर में आपको उसकी इंस्टेंट नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाए। तो जैसा कि मैंने आप लोगों को अभी कहा यार, मेरे पास काफ़ी सारे ऐसे डीएम्स आते रहते हैं, मैसेजेस आते रहते हैं, ईमेल्स आते रहते हैं और आप लोग पूछते हैं कि भाई चार कोर गेमिंग के लिए मोर देन इनफ है या फिर हमको छः कोर वाला सीपीयू लेना चाहिए, क्योंकि अभी के जो लेटेस्ट गेम्स आते हैं मॉडर्न ट्रिपल ए टाइटल्स, वो लोग छः कोर को कंज्यूम करने लगे हैं। तो यार काफ़ी सारे डाउट्स है आपके मन में और आपका भाई आज इस वीडियो में सारे डाउट्स आपके क्लियर कर देगा। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाली है। और पहले मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि हम लोग कैसे टेस्ट करेंगे, कि हमको कैसे पता चल पाएगा कि हमको चार कोर एक्चुअल में रिक्वायर्ड है गेमिंग के लिए या फिर सिक्स कोर चाहिए ही चाहिए। तो उसके लिए हमको यार दो चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी और हम लोग इस टेस्ट में यूज़ करने वाले एक राइजन फाइव सोलह सौ सीपीयू जो कि छः कोर वाला सीपीयू है, और इसके साथ हम जो ग्राफिक पेयर करेंगे टेस्टिंग के लिए वो है जी टी टेन थर्टी। ना ये काफ़ी पुराना जीपीयू है बट फिर भी काफ़ी अच्छा परफॉर्म करता है। पहले तो हम फोर कोर्स का टेस्ट करेंगे गेमिंग में, तीन चार गेम्स को बेंचमार्क करेंगे और गेम प्ले लाइव देखेंगे हमको एक्चुअल में कितना फ्रेम रेट मिल रहा है फोर कोर पे, और फिर सेम गेम्स को हम सिक्स कोर्स के ऊपर टेस्ट करेंगे। तो हम लोग क्या करने वाले, पहले जो राइजन फाइव सोलह सौ है इसमें आपको छः कोर बारह थ्रेड्स देखने मिलते हैं, तो हम इसके दो कोर को डिसेबल करने वाले हैं जो कि पॉसिबल होगा राइजन मास्टर में। तो सबसे पहले हम राइजन मास्टर में इसके दो कोर को डिसेबल कर देंगे, फिर चार कोर के साथ हम तीन चार गेम प्ले रिकॉर्ड करेंगे और उसका जो एफ पी एस है उसको रिकॉर्ड करेंगे। उसके बाद जो हमने दो कोर डिसेबल किया था उसको सिंपली एनेबल कर देंगे और उसके बाद हम टेस्ट करेंगे सिक्स कोर के साथ। तो हमको एक्चुअल में एकदम मतलब एग्जैक्ट पता चल पाएगा कि एक्चुअल में हमको कितने कोर्स रिक्वायरमेंट है गेमिंग के लिए। तो हम लोग ज़्यादा गेम्स टेस्ट नहीं कर पाएंगे क्योंकि वीडियो काफ़ी बड़ी हो जाएगी, बट मैं कोशिश करूंगा तीन चार गेम्स एटलीस्ट मैं बेंचमार्क कर पाऊं ताकि आप लोगों को एक्चुअल में पता चल पाए। और मैं side by side game play दिखाने वाला हूं। एक साइड आपको सिक्स कोर का गेम प्ले दिखेगा और एक साइड आपको फोर कोर्स का गेम प्ले दिखेगा। तो वहाँ पर आपको एफ पी एस मिनिमम और मैक्सिमम एफ पी एस मैं आपको शो कर दूंगा ताकि आपको एक्चुअली पता चल पाए। और वीडियो को एंड तक देखना ताकि लास्ट में आप लोगों को कंक्लूजन भी बताने वाला हूँ। तो गेम प्लेज रहे आपके स्क्रीन पे ये।
For a bit because I want to make sure that you know exactly what I
Ajay Ghale. My name is Sabal. I'm with the Golden Path.
why
Golden Path?
We're friends.
you are here.
I knew your father. We're here to rescue you, son of Mohan.
What about Darpan?
You are our priority. We need to get you out of here safely, no matter the cost.
And I'm a good guy.
Darpan would understand.
I don't really want
Now stay close.
I only want to listen.
Shit, they know we're here. The door! Quickly! Ajay, when these doors open, I need you to keep your head down and make a run for the truck. Move as fast as you can. Understand?
Yeah, yeah, I got it.
One, two, three! Take go!
Okay. Here we go.
Keep your head down! Over there! Head to the truck!
Comms check.
Hear you loud and clear. I'm going to monitor your progress from a safe distance. That's a standard issue Black Hand service rifle.
With an underbarrel grenade launcher. The road is walled off.
Can you get over it?
Okay, where to now?
Those lights across the valley? Head towards them.
That's a big tower.
Espinosa promises it will change the world. No more tornadoes or hurricanes. And most of Solis believes him.
Project Illapa won't be a problem after today, Mira.
If your plan works.
It will work. <sighs> Made it.
Bueno, follow that piping. You're gonna come face to face with the Black Hand.
We've come face to face before. Heading up. Yeah. Weren't too happy to have me poking around.
The Black Hand are highly trained mercs, and they're wholly owned by Espinosa.
His own private army.
Pretty good one, too.
<laughs> Not good enough.
तो दोस्तों गेम प्ले देखने के बाद आपको एक आइडिया आ ही गया होगा कि आपको एक्चुअल में कितने कोर्स चाहिए, बट फिर भी मैं आप लोगों को बता देता हूँ। देखो जैसा कि आपने फार क्राई में देखा, आपको ज़्यादा नहीं बट तीन से चार एफ पी एस का ड्रॉप देखने मिल रहा था, बट वो भी कभी कभी फोर कोर्स में भी आपको almost same F P S देखने मिलते हैं, बट तीन से चार एफ पी एस आपको ड्रॉप्स देखने मिल रहा था। और जस्ट कॉज फोर जैसे गेम्स में भी आपको तीन से चार एफ पी एस का ड्रॉप्स देखने, फ्रेम ड्रॉप्स देखने मिल रहा था। देखो आजकल ट्वेंटी ट्वेंटी में यार बहुत सारे गेम्स हैं जो कि ज़्यादा से ज़्यादा आपको सी पी यू भी कंज्यूम करते हैं। तो अगर आपको एक future proof P C build करना है, मतलब जो कि आप एटलीस्ट दो तीन साल तक आराम से चला सको, तो मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा कि आप एटलीस्ट एक हेक्सा कोर वाला सी पी यू, जैसे कि राइजन फाइव सोलह सौ, छब्बीस सौ, छत्तीस सौ ऐसा सी पी यू लो। बट अगर आपका बजट एकदम कम है, मतलब आप एकदम कम बजट में एक गेमिंग पीसी बनाना चाहते थे, तो फोर कोर्स भी अभी आप आराम से ले सकते हो। और जैसा कि आप लोगों को पता है यार, राइजन के जो लेटेस्ट प्रोसेसर्स आने वाले हैं, Ryzen three thirty one hundred and thirty three hundred X, ये four cores and eight threads पे बेस्ड है। फोर कोर्स भी अभी इतने कैपेबल हो गए कि आपको आराम से वो गेमिंग करवा सकते हैं और कोई इश्यू नहीं आएगा बॉटल नेक वॉटल नेक का आपको, अगर आप एक नॉर्मल सा जी पी यू यूज़ करते हो। तो कंक्लूजन यही है कि अगर आपको future proof P C build बनाना है, मतलब जिसमें आप दो तीन साल तक गेमिंग कर सको, तब आप कम से कम एक हेक्सा कोर वाला सी पी यू लो। और अगर आपका बजट कम है, आपको अभी गेमिंग करनी है, आपको फ्यूचर प्रूफ की कुछ पड़ी नहीं है, तो आप एक फोर कोर वाले पीसी के साथ भी आराम से जा सकते हो। आप फोर कोर के साथ भी एक गेमिंग पीसी बना सकते हो। सो I hope कि यार ये वीडियो देखने के बाद आपके डाउट्स क्लियर हो गए होंगे कि आपको फोर कोर वाला पीसी बनाना चाहिए या फिर सिक्स कोर वाला पीसी बनाना चाहिए अगर आपको एक गेमिंग पीसी बिल्ड करना है।
तो यार मुझे नीचे कमेंट करके बताओ कि आप चार कोर वाला सीपीयू लोगे या फिर आप छः कोर वाला सीपीयू लेना पसंद करोगे। तो बस गाइस आज के वीडियो में इतना ही। मैं विवेक मिलता हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।